हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप लोग दोस्तों कम्प्यूटर ग्यान के इस चैनल में आप सबका स्वागत है जब आज हम बात करने वाले हैं तो आप कम्प्यूटर पर कभी भी सर्च करते हो तो तीन तरीकी के मॉनिटर आपको शोगिये जाते हैं पहला होता है दूसरा LCD और तीसरा LED तो LCD और LED तो आपने बहुत बार सुनाओगा बात करते हैं सबसे पहले CRT मॉनिटर के तो आपने पुराने टाइम का यहां पर यहां पर एक सवाल जो यहां पर जरूरी है कि इसे CRT मॉनिटर क्या बोलते है CRT का मतलब क्या होता है CRT का मतलब होता है cathode ray tube अब यह जो मॉनिटर है इसका इंसाइड portion हम देखते हैं तो यहां पर जो tube होते हैं जिसमें होती है cathode ray tube जिसमें क्या है कि electronic beams होती है जो इसमें colors होते है RGB color की form में electronic beams होती है जो इसका जो surface है उससे जब टकराती है तो वो codec होके आपको एक visual image show करती है और आपको एक screen वहाँ पर जो भी चीज है जो भी चल रहा है वो आपको दिखाई देता है तो इस तरीके से इसके अंदर होती है cathode ray tube और इसी वज़े से इसको बोला जाता है CRT monitor क्योंकि यह CRT pattern पे काम करता है अब इसके बाद बात करते है LCD monitor की LCD का मतलब होता है liquid crystal display अब यहां पर जो liquid crystal display अब देखो यहां पर सबसे पहले comparison लेके चलते हैं आपका यह के CRT monitor और दूसरा यहां पर आगे LCD monitor तो जो CRT monitor है वो है previous और जो LCD है वो है उसका update जो CRT monitor था वो काफी जादा space लेता था LCD monitor space नहीं लेता अब जो CRT monitor है उसमें थी vacuum tube जो cathode ray tube थी उसी में होते है vacuum tube होती है जो की काफी जादा visually gain करती है यानि काफी जादा electricity consume करती है जिस problem को LCD ने solve कर दिया अब इसके बात आगे बात करते हैं जो LCD monitor है यह कैसे काम करता है liquid crystal display जब आप LCD को खोलोगे तो वहाँ पर दो तरीके की आपको यहाँ पर display मिलेगे एक मिलेगा आपको crystal display जो आगे होती है और पीछी में आपको मिलती है backlight और इन दोनों के बीच में आपको मिलती है layers जैसे कि आप इसके पर देख पा रहे हो त आपको शो करती है सेम लाग कि इसमें जो backlight है वो यहाँ पर electronic beam का काम कर रहे है एक हिसाब से और यहाँ पर जो बीच में layers है इनसे यह transform होके आपको एक visual image शो करता है तो इसमें होती है backlight जैसे बोलते है CCFL अब इसके बाद यह तो के लिए रहोगे कि liquid crystal display क्या है तो यहाँ पर आपका display जो है वो liquid crystal display है और इसके बीच में होती है layer और पीछे में होती है backlight अब यहाँ पर क्यूंकि मैं LCD समझ में आगया तो simply बात कर लेते हैं LED की LCD और LED 90% तक सेम होते हैं सिर्फ इन दोनों में एक It isrà Fixus का फर्ग होता है वो हेनści backlight जो आपका यह LCD इसकी जो backlight है वो घृती है CCFL और जो आपका जो यह LED है इसकी जो backlight होती है वो होते है emitting diode जैसे कि आप इसक्रीन पर देख पा रहे हो कि यहाँ पे जो LCD का जो यह backlight है वो कैसा है और LED का है वो backlight कैसा है तो LED का full form होता है light emitting diode और इसमें diode का use हुआ होता है जिसकी वज़े से यह electricity और कम gain करता है आपको अच्छी तरीके से बता होगा कि अगर आप कोई normal bulb जला रहे हो और आप LED जला रहे हो तो उसमें कौन जादा और कौन कम बिजली gain करेगा तो यही benefit है LED का और इसी वज़े से क्य आपके जो surface होता है जो layers होती है वह सेम होती है तो यह थे दोस्तो types of monitor I hope कि जो वीडियो है वह आपको clear हुआ हो तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगए तो प्लीज जैसे like करें और अपने दोस्तों के बीच में जादा जादा शेयर करें thank you